आप हैं SHIKSHA SUDHAR रोजगार के यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं नीरज। आज हम बात करेंगे STET 2019 परीक्षा रिजल्ट संबंधित केस की। हम आपको बता दें कि रिजल्ट संबंधित केस हुआ पिछले दिनों पटना हाई कोर्ट में और इस संबंध में बड़ा झूठ यूट्यूब पर बोला गया। आज हम आपको ऑर्डर से रूबरू कराते हैं। ऑर्डर देखने के बाद आप समझेंगे कि आपके भविष्य के साथ, आपके वर्तमान के साथ, आपके जज्बात के साथ खेला जाता है और केस के नाम पर आपसे कैसे उगाही की जाती है। हम आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट में दो बड़े केस SHIKSHA SUDHAR रोजगार के द्वारा किए गए, परीक्षा रद्द हुआ और परीक्षा रद्द होने के बाद अब कदाचार युक्त परीक्षा के रिजल्ट के लिए कुछ लोग आगे आए हैं और उनके द्वारा यूट्यूब पर तरह-तरह के भ्रामक मैसेज और वीडियो प्रसारित किए जा रहे हैं। पर आज आपके स्क्रीन पर ऑर्डर के साथ, सबूत के साथ आपको हम सच दिखाएंगे। SHIKSHA SUDHAR रोजगार और नीरज को बदनाम करने की जो गंदी साजिश रची जा रही है, उस साजिश का पर्दाफाश आज होगा। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सी डब्ल्यू जे सी इकसठ उनचालीस की संख्या है और ऑर्डर हाई कोर्ट के वेबसाइट पर अब अपलोड है। पिछले दिनों आपको बरगलाया गया, झूठ दिखाया गया कि SHIKSHA SUDHAR रोजगार के वकील रितिका रानी को पटना हाई कोर्ट में बोलने तक नहीं दिया गया, जो कि सरासर झूठ है। सच आपके स्क्रीन पर है और ऐसे झूठों से सावधान रहें, सतर्क रहें। झूठ बोलकर आपसे पैसे की कमाई की जाती है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, साफ तौर से ये लिखा हुआ है कि दो दिन के अंदर इनको एक कॉपी देना, जिन्होंने ये केस किया है वो बीएसईबी बोर्ड के वकील को, साथ में हमारे वकील को भी जो केस हुआ उस संबंध में रीट की कॉपी उपलब्ध कराए। पर इन्होंने हाई कोर्ट में केस तो कर दिया, पर ये भूल गए कि बीएसईबी के वकील को, साथ में हमारे वकील को इनको एक कॉपी देना है रीट की, ताकि उस पर पर्याप्त बहस हो पाए। और हाई कोर्ट में बिना इसके जज साहब ने सीधे तौर पर सुनवाई से इनकार किया और बीएसईबी के वकील ने कहा कि जब हमें पता ही नहीं है कि इस केस में क्या मैटर है, कॉपी केस की उपलब्ध नहीं कराई गई, तो हम बहस क्या करें। और ऐसे में बहस पिछले दिनों पटना हाई कोर्ट में नहीं हुआ, पर यूट्यूब के माध्यम से आपको ये बताया गया कि SHIKSHA SUDHAR रोजगार के वकील को बोलने तक नहीं दिया गया, केस जीत गए, बहुत सारी बातें की गई, पर हम ऑर्डर का इंतज़ार कर रहे थे और हमने आपको सच दिखाया। हम बिना सिर पैर की बात नहीं करते, जो भी सच हो वही दिखाने की पूरी कोशिश करते हैं और सच आपके स्क्रीन पर है, आप देख सुन समझ सकते हैं, किसी के बहकावे में ना आए। आपको अगर यकीन नहीं हो रहा तो आप खुद भी केस संख्या इकसठ उनचालीस का ऑर्डर पटना हाईकोर्ट के वेबसाइट पर से डाउनलोड कर देख सकते हैं। अगर आपको ऑर्डर डाउनलोड करना नहीं आता तो आप यूट्यूब का सहारा भी ले सकते हैं। पर हम यही बोलेंगे बिहार के तमाम अभ्यर्थियों को कि किसी के भी बहकावे में ना आए, किसी को भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप अभ्यर्थी अगर लड़ना ही है तो इस बात को लेकर आगे बढ़ें कि जल्द से जल्द परीक्षा हो, वेतनमान के साथ परीक्षा हो, सिलेबस के साथ परीक्षा हो। और इस संबंध में बीएसईबी को SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से रिप्रेजेंटेशन भेजा गया। पिछले दिनों के वीडियो में हमने इसको पूरे तरीके से आपको बताने की कोशिश की। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, लिखा है copy service to respondent number one and three waiting, मतलब इन्होंने अभी तक कॉपी उपलब्ध नहीं कराई। एक जो बीएसईबी है और तीसरा हम हैं, हमें जब ये कॉपी ही नहीं मिला कि इस केस में क्या बात रखा गया है तो आगे सुनवाई क्या होती है। ऐसे में अब बीएसईबी के वकील भी आपके साथ खड़े हैं, SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ खड़े हैं और SHIKSHA SUDHAR रोजगार के वकील और बीएसईबी के वकील दोनों मिलकर इस केस को आगे बढ़ाएंगे। आप अभ्यर्थी घबराएं नहीं, शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो, इसी नारे को लेकर SHIKSHA SUDHAR रोजगार आपके साथ खड़ा है। आपके स्क्रीन पर हम ऑर्डर जो अपलोड हुआ है उसको स्क्रॉल करके दिखा रहे हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। झूठ का पर्दाफाश, पिछले दिनों जो यूट्यूब के माध्यम से झूठ बोला गया, पर्दाफाश आपके स्क्रीन पर है। ऐसे में आप अभ्यर्थियों से निवेदन है कि कभी भी एक्चुअल ऑर्डर को पढ़ने के बाद ही निष्कर्ष पर पहुंचे। यूट्यूब के माध्यम से बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें बोलते हैं, पर बिना सिर पैर की बात बोली जाती है। आपको ये भी बताया गया कि तीन महीना तक परीक्षा नहीं होगी, रोक लगाया गया है हाई कोर्ट के द्वारा, पर आप ऑर्डर में पढ़ लें, इस तरह का कोई भी आदेश कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। ये अपील जरूर की गई थी कि ओएमआर सीट अगर फट गया तो हमारे भविष्य का क्या होगा, पर हम आपको बता दें कि बीएसईबी के जो वकील हैं उन्होंने ये साफ किया था कि किसी भी परीक्षा के ओएमआर सीट को तीन से चार महीने तक फाड़ने का कोई प्रावधान नहीं है और ये अभी फट नहीं रहा है। ऐसे में इसी बात को कुछ अभ्यर्थियों द्वारा दूसरे शब्दों में आप तक पहुंचाया गया, झूठ के साथ पहुंचाया गया कि तीन महीने तक परीक्षा नहीं हो सकती। हम आपको बता दें कि बीपीएससी के थ्रू ये परीक्षा जल्द आपको देखने को मिलेगी। रिप्रेजेंटेशन हमारे द्वारा भेजा गया है। आगे देखना यह है कि बीएसईबी इस पर क्या कदम उठाती है। जल्द ही आपको सकारात्मक पहलू भी नजर आएगा। SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से वकील और बीएसईबी की तरफ से वकील इस बात को अब आगे बढ़ाएंगे। दोनों एक साथ मिलकर आगे केस को बढ़ा रहे हैं और जल्द बड़ी जीत मिलने की संभावना है। कुछ लोग जो आपके खिलाफ खड़े होते हैं उनको ये सोचना चाहिए कि कदाचार युक्त परीक्षा का रिजल्ट जो बीएसईबी ने खुद रद्द कर दिया उसके पीछे जाने से अच्छा है कि आगे बढ़कर संपूर्ण बहाली की मांग की जाए, पूर्ण परीक्षा की मांग की जाए, कदाचार मुक्त परीक्षा की मांग की जाए, साथ में सिलेबस जल्द से जल्द जारी हो इसकी भी मांग की जाए। पर अभ्यर्थियों को बरगलाकर कुछ लोग गलत दिशा में मोड़ रहे हैं। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि ये कहीं से भी सही नहीं है। यूट्यूब का सहारा लिया जाता है जो कि सरासर गलत है। बिना ऑथेंटिसिटी के किसी भी खबर पर आप भरोसा ना करें। SHIKSHA SUDHAR रोजगार आपको सच दिखाने की कोशिश करता है और काफ़ी हद तक हम कामयाब होते हैं। पिछले दिनों इस तरह का जो बयान आया यूट्यूब पर, इसके बाद अभ्यर्थियों ने हमसे प्रतिक्रिया देने की बात की। हमने ये कहा कि ऑर्डर अपलोड होने दीजिए, आप ऑर्डर में सब कुछ साफ तौर से देख सकते हैं, सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। और आज हमने ऑर्डर के साथ आपको विश्लेषित कर दिया कि बीएसईबी के वकील और SHIKSHA SUDHAR रोजगार के वकील दोनों को कोई भी कॉपी उपलब्ध नहीं कराया गया था रीट का, और बिना कॉपी के आगे की सुनवाई कैसे होती, इसलिए 6 जुलाई 2020 की तारीख आगे की तारीख मुकर्रर की गई है। आप ये समझें कि अगर इसी तरह तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख आगे बढ़ता रहा तो परीक्षा अगले साल से इधर संभव नहीं। ऐसे में आप इन अभ्यर्थियों को सद्बुद्धि दें कि हमारी मांग होनी चाहिए कि जल्द से जल्द परीक्षा हो, जुलाई के अंतिम में या अगस्त से ये परीक्षा प्रारंभ हो, इसकी बात हमने की थी। और इस संबंध में बीएसईबी को भी हमने ज्ञापन दिया है। पर कुछ लोग जो चाहते हैं कि कदाचार युक्त रिजल्ट जारी हो, उन लोगों से आप सावधान रहें। आप समझें कि कदाचार युक्त रिजल्ट कौन चाहेगा, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद समझ सकते हैं। SHIKSHA SUDHAR रोजगार की एक बड़ी पहल कामयाब हुई है और ऐसे में आप अभ्यर्थियों को सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना चाहिए, नकारात्मक लोगों से बचें और जल्द से जल्द परीक्षा की मांग को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ खड़े हो। इस बीच हम आपको ये भी बताना मुनासिब समझेंगे कि दो और केस पटना हाई कोर्ट में लंबित हुए हैं और बड़े वकील इन केसों में खड़े होंगे सिर्फ कदाचार युक्त परीक्षा का रिजल्ट जारी करवाने को। पर हम उन केस में भी अडिगता के साथ खड़े रहेंगे और मुंहतोड़ जवाब देंगे, क्योंकि कदाचार युक्त रिजल्ट जारी नहीं होना चाहिए और इसके लिए SHIKSHA SUDHAR रोजगार प्रतिबद्ध है। हमने जो लड़ाई लड़ी है और जिस मुकाम तक इस लड़ाई को पहुंचाया है, बिहार में पहली बार ऐसा हुआ है कि अभ्यर्थी के केस से कदाचार युक्त परीक्षा रद्द हुई। अगर ये हिम्मत दरोगा बहाली के अभ्यर्थी और अन्य अभ्यर्थी दिखाते तो उनके भी रिजल्ट को सही तरीके से सही सुचारू रूप से परीक्षा करवा कर जारी होता। पर आप अभ्यर्थी सिर्फ घर पर बैठे रहते हैं, आगे नहीं बढ़ते। आपके स्क्रीन पर एक नंबर हम दे रहे हैं, आप अभ्यर्थियों से निवेदन करेंगे कि SHIKSHA SUDHAR रोजगार के हाथ को मजबूत करें, क्योंकि अभी भी दो से तीन केस और हैं जिसमें बड़े वकीलों को रखा गया है विपक्षी के द्वारा, और हम चाहते हैं कि इस केस में हम बढ़िया तरीके से डिफेंड करें जिससे कि जीत आपकी हो। आप अभ्यर्थी पूरे बिहार के अभ्यर्थी जो स्टेट परीक्षा कदाचार के खिलाफ हमारे साथ खड़े हैं, निवेदन है कि आगे आएँ। ऐसे में आप अभ्यर्थी ये भी समझें कि जो अभ्यर्थी हम पर इल्ज़ाम लगाते थे कि परीक्षा में विलंब का कारण हम हैं, अब आप देख सकते हैं कि वही अभ्यर्थी चार चार पाँच पाँच केस लेकर पटना हाईकोर्ट में पहुँचे और जिससे परीक्षा में अभी जो विलंब होगा इसके लिए जिम्मेवार कौन है।
जिम्मेवार अभ्यर्थियों की पहचान करें और उनसे सवाल करें। जब जुलाई या अगस्त में परीक्षा हो सकती है, जिस तरह सीटेट परीक्षा सोशल डिस्टेंसिंग के साथ मंजूरी मिली है, S TET परीक्षा को भी मंजूरी मिलने ही वाली थी, उससे पहले ही पटना हाईकोर्ट के पहुँचे और जानबूझकर परीक्षा को लटका रहे हैं। ऐसे में आप अभ्यर्थी किसके साथ है ये आपको सोचना है। SHIKSHA SUDHAR रोजगार उन तीनों केसों में डिफेंड करेगा, पर आपके सहयोग के बिना हम कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ते हैं। आप अभ्यर्थियों से निवेदन है कि आर्थिक रूप से मजबूत करें, क्योंकि तीन तीन केस हैं और तीनों केस में डिफेंड करना है। आपके वकील एक मजबूत वकील हैं और इन्होंने जो काम किया है वो बिहार के इतिहास में एक मिसाल कायम करने वाला काम है और अब आपके सहायता की ज़रूरत है। आप आम अभ्यर्थियों से SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से मैं नीरज ये अपील करूंगा कि इसको अपनी लड़ाई समझकर आगे बढ़ें। स्टेट अभ्यर्थी ये सोचे कि जब तीन तीन बड़े वकील विपक्षी के द्वारा खड़े किए गए हैं, अगर किसी भी प्रकार का कोई भी गलत ऑर्डर पास हो जाता है तो इसके लिए जिम्मेवार आप सभी माने जाएंगे, क्योंकि हमने आपको बार बार ये कहा है कि SHIKSHA SUDHAR रोजगार की मदद करें। आगे तीन तीन केस पटना हाई कोर्ट में है और डिफेंड हमें करना है, हम अकेले कुछ नहीं कर सकते हैं। आप सभी अभ्यर्थी जो इस तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, इस वीडियो में नज़र आ रहे हैं, आप सभी पहुंचे थे गांधी मैदान और एक बार फिर से हम आप सभी से ये गुहार लगाएंगे, ये निवेदन करेंगे कि अब वक्त आ गया है कि SHIKSHA SUDHAR रोजगार के बैनर तले अपने केस को मजबूत करें। आपके स्क्रीन पर ये दस्तखत आम दस्तखत नहीं है, ये दस्तखत हैं परीक्षा रद्द करने वाले उच्च अधिकारियों के। और जब बड़ी कमेटी के द्वारा यह फैसला हो गया, हाई कोर्ट के सिंगल बेंच और डबल बेंच का मुहर लग गया, तो अब जल्द से जल्द परीक्षा की मांग की जानी चाहिए। पर कुछ लोग जब हमारे विपक्ष में पहुंचे हैं तो हम मुंहतोड़ जवाब देने को पटना हाई कोर्ट में उनके सामने खड़े होंगे। आप अभ्यर्थी भी SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ कदम से कदम मिलाकर चले, क्योंकि आप इस संगठन की नींव है। और पटना हाई कोर्ट में जब तीन केसों की सुनवाई होगी तो उसमें हमारे वकील के द्वारा डिफेंड किया जाएगा। आप अभ्यर्थियों से निवेदन है कि आगे आएँ, आगे आकर SHIKSHA SUDHAR रोजगार के हाथ को मजबूत करें। पिछले दिनों भी हमने इस संबंध में आपसे अपील की थी और आज भी अपील कर रहे हैं। अब आप अभ्यर्थियों के हाथ में अगले तीन से चार दिनों में आपको एक केस की सुनवाई और देखने को मिलेगी। अब आप अभ्यर्थियों को हमारे साथ खड़ा होना है। इस वीडियो में हमने जो नंबर आपको दिया उस पर आप कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं, इस संबंध में ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं, साथ में मदद भी कर सकते हैं केस को आगे बढ़ाने में।
क्योंकि शिक्षा में सुधार हो और सभी के पास रोजगार हो, इसी नारे के साथ हम STET केस में डिफेंड करेंगे और आशा करते हैं कि जल्द से जल्द ये केस ख़त्म हो और तीनों केस ख़त्म होने के बाद बीएसईबी पर जो हम दबाव डाल रहे हैं कि जल्द परीक्षा, वो परीक्षा आपको नज़र आए। पर बाधा ये तीन केस आपके सामने खड़े हैं और इन तीन केसों में हम चाहते हैं कि इन तीन केसों से और भी पॉजिटिव जजमेंट आए और जजमेंट के बाद और मजबूती के साथ आपका जो फैसला है वो इम्प्लीमेंट हो। विपक्षी का होना बहुत ही ज़रूरी है किसी भी लड़ाई के लिए। सिर्फ एक पक्ष की बात क्यों रखी जाए, विपक्ष की बात भी रखी जाए। और आप ये समझें कि आदमी को आगे बढ़ने के लिए दुश्मनों का होना भी आवश्यक है और जो आपके दुश्मन हैं पटना हाई कोर्ट में जब पहुँचे हैं तो हम चाहते हैं कि व्यापक बहस हो। जिस तरह दूध को मथने के बाद मक्खन बनता है, उसी तरह इन केसों के मंथन के बाद आपको एक बड़ा जजमेंट फिर से मिलेगा। पर इसके लिए आप सभी को आगे आना चाहिए, SHIKSHA SUDHAR रोजगार की मदद करनी चाहिए, मंथन हो, हाई कोर्ट के द्वारा हो और बिहार में इस तरह की परीक्षा पर रोक लगे। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार।